जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 29 अगस्त और 30 अगस्त 2021 के तुला राशि फल के बारे में। तुला राशि के लोगों के लिए ये दो दिन कैसे रहेंगे, इन दो दिनों में ग्रह नक्षत्रों की स्थिति क्या होगी, किस तरह के योगों और उनका प्रभाव आपकी दिनचर्या पर कैसा होगा, जानेंगे आपके जीवन से जुड़े प्रत्येक क्षेत्र के बारे में। आपके नौकरी, आपका व्यवसाय, आपकी दुकान, आपका करियर, आपका पारिवारिक जीवन, प्रेम जीवन, हर चीज़ के बारे में बात करेंगे। तो आगे बढ़ने से पहले आपसे छोटा सा ही निवेदन है, चैनल पर अगर आप पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और जुड़ जाएं हमारे चैनल के साथ। यहाँ आपको समय-समय पर सभी जानकारियाँ मिलती रहेंगी। तो चलिए इन दो दिनों के तिथि, नक्षत्र और योग के बारे में जान लेते हैं। 29 अगस्त का जो दिन है ये कृष्ण पक्ष की सप्तमी तिथि है। कृत्तिका नक्षत्र रहेगा इस दिन और ध्रुव नाम का योग बनेगा। चंद्रमा की स्थिति सुबह दस बजकर बीस मिनट तक मेष राशि में है, उसके बाद चंद्रमा वृषभ राशि में आ जाएंगे। सूर्य सिंह राशि में चल रहे हैं मघा नक्षत्र में। इस दिन त्रिपुष्कर योग भी बन रहा है जो एक उत्तम योग माना जाता है। और अभिजीत मुहूर्त है इस दिन का सुबह ग्यारह बजकर छप्पन मिनट से दोपहर बारह बजकर सैंतालीस मिनट तक। अब 30 अगस्त, तो ये दिन बड़ा ही उत्तम दिन है क्योंकि ये कृष्ण जन्माष्टमी का दिन है। कृष्ण जन्माष्टमी का महोत्सव हर घर घर में मनाया जाएगा। तो ये अष्टमी तिथि है कृष्ण पक्ष की। इस दिन सुबह छः बजकर चालीस मिनट से रोहिणी नक्षत्र लग जाएगा। व्याघात नाम का योग बनेगा, सर्वार्थ सिद्धि नाम का योग भी बनेगा और चंद्रमा वृषभ राशि में होंगे। श्री कृष्ण के जन्म के समय भी चंद्रमा वृषभ राशि में ही थे। सूर्य सिंह राशि में है, लेकिन इस दिन सूर्य के नक्षत्र का परिवर्तन होगा। सूर्य के नक्षत्र अभी तक मघा था और अब मघा नक्षत्र से निकलकर पूर्व फाल्गुनी नक्षत्र में प्रवेश कर जाएंगे। इस दिन का अभिजीत मुहूर्त है सुबह ग्यारह बजकर पचपन मिनट से दोपहर बारह बजकर सैंतालीस मिनट तक। लेकिन इस दिन का जो निशित मुहूर्त होता है, निशित काल होता है, वो बहुत महत्वपूर्ण होता है। निशित काल में की गई पूजा और किए गए उपाय बहुत ही अच्छे रिजल्ट और बहुत जल्दी रिजल्ट देते हैं। और जो ये निशित मुहूर्त होगा ये होगा रात्रि में ग्यारह बजकर उनसठ मिनट से बारह बजकर चवालीस मिनट तक। तो ये कुछ पैंतालीस मिनट का समय है जो आपके लिए उपाय करने के लिए, भगवान श्री कृष्ण की पूजा पाठ करने के लिए, उनके लिए बहुत ही उत्तम है। तो चलिए अब विस्तार से जान लेते हैं कि ये जो दिन है ये आपके लिए कैसा होगा। ये चंद्र राशि पर आधारित है और चंद्रमा की स्थिति वृषभ राशि में है। पहले बात करेंगे हम 29 अगस्त के बारे में कि 29 अगस्त का दिन आपके लिए कैसा रहने वाला है। तो एक तो तुला राशि के लोगों के लिए अष्टम भाव में चंद्रमा जा चुके हैं। ये अष्टम भाव जो है बदलावों का भाव होता है, बहुत अच्छा नहीं माना जाता अष्टम भाव, लेकिन यह वृषभ राशि में राहु भी बैठे हैं, राहु के साथ चंद्र की युति हो रही है, तो ये आपकी गुणों को बाहर निकालने का काम करेगा।
आप अपनी क्षमताओं को पहचानें, क्योंकि आपके अंदर ताकत ही नहीं बल्कि आपके अंदर ऐसी इच्छा शक्ति है जिसके बेस पर अगर आप काम करें, अपनी क्षमताओं को अगर आप पहचान लें, तो जीवन में बहुत अच्छी तरक्की आप कर सकते हैं। तो अपने आप को पहचानें, अपनी जो क्वालिटी है, जो आपकी अच्छाइयाँ हैं, जिन चीज़ों में आप माहिर हैं, ऐसी चीज़ों को आप देखें और उनके बिना पर आप काम करें। अब अगर भागीदारी वाले जो जातक हैं इस राशि के, व्यवसाय हैं, तो उनको चालाकी भरी आर्थिक योजनाओं में निवेश नहीं करना है। जिनमें आपको लगता है ना कि ये चालाकी से कुछ निवेश योजनाएँ हैं जो आपके पैसे को बड़ा तगड़ा प्रॉफिट देने वाली हैं, कई गुना बढ़ाने वाली हैं, तो ये सभी जो आर्थिक योजनाएँ होती हैं ये कहीं ना कहीं आपको एक रिस्क लेकर देती हैं और रिस्क ऐसा जिसमें हानि ज़्यादा होती है। तो ऐसी चीज़ों से आपको बचकर रहना होगा। बाकी बच्चों के लिए, बच्चों से मिली खुशखबरी आज के दिन को बना सकती हैं, उनकी तरफ से कोई अच्छी बातें पता चल सकती हैं। रोमांटिक मनोभाव होंगे, आपके मन में अचानक से अच्छे बदलाव आ जाएंगे और समय का इस्तेमाल करने के लिए कुछ अच्छे काम कर सकते हैं। अपने माता-पिता के साथ एक अच्छा वक्त बिता सकते हैं, उनके साथ बैठें, वक्त बिताएं, बातें करें और उनके साथ कहीं बाहर पार्क में भी घूमने जा सकते हैं, किसी मंदिर में दर्शन करने जा सकते हैं। आ, लेकिन बाहर जब आप निकलेंगे तो किसी अनजान शख्स से बहस होने की आशंका बनी हुई है, तो दूरी बनाकर रखें जिससे आपका मूड खराब ना हो किसी भी व्यक्ति से बहस करने के लिए। जीवन साथी के साथ कुछ नोकझोंक हो सकती है, कोई अजनबी आपकी नोकझोंक की वजह बन सकता है, तो किसी अजनबी के ऊपर नोकझोंक आप ना करें, इस चीज़ को ध्यान रखें। और इस दिन आप खुद को काफ़ी तरोताज़ा भी महसूस करेंगे। कुछ चीज़ें ऐसी होंगी जो आप काफ़ी समय से करना चाहते थे और अब उनको करने का मौका आपको मिला है। बाकी ये छुट्टी का दिन है और इस छुट्टी के दिन आप अपना अधिकतर समय अपने घर परिवार के साथ ही बिताने वाले हैं। पारिवारिक जीवन बहुत आनंदमय रहेगा और आनंदमय तरीके से आप व्यतीत भी करेंगे। एक होता है आनंदमय होना और उसको आप व्यतीत कैसे करते हैं ये आपके ऊपर डिपेंड करता है। तो बहुत अच्छे से आप व्यतीत करेंगे, इस दिन को फुल एंजॉय के साथ आप जीने वाले हैं। अब हम 30 अगस्त की बात कर लेते हैं। इस दिन सर्वार्थ सिद्धि योग बना है और ये जन्माष्टमी का दिन है। भगवान श्री कृष्ण के जन्म की धूम हर घर में होगी, हर घर में जन्मोत्सव मनाया जाएगा। कुछ भगवान श्री कृष्ण के जन्मोत्सव के दिन व्रत रखते हैं और कुछ व्रत नहीं रखते हैं। तो दोनों ही स्थितियों में आप भगवान श्री कृष्ण की विधि विधान से पूजा अर्चना करें, उनकी पसंदीदा चीज़ों से उनको भोग लगाएं। जैसे वैसे माखन मिश्री हुआ, इन चीज़ों ये चीज़ें उनको बहुत पसंद होती हैं, तो उनको भोग आप इसी से लगा सकते हैं। और मोर पंख का उपयोग भी आप ज़रूर करें पूजा पाठ के लिए। बाकी ये दिन ना बिजनेस में फ़ायदे के लिए बहुत अच्छा है। आपके कार्यस्थल पर वातावरण भी आपके फेवर में रहेगा। मेहनत ज़रूर ज़्यादा करनी पड़ सकती है, लेकिन दिन अच्छा होगा।
और इस दिन दूसरों की मदद करने की आपके मन में बड़ी इच्छा होगी। दूसरों की मदद जितनी आप करेंगे उनका आशीर्वाद आपको मिलेगा और आपके लिए फ़ायदेमंद रहेगा। कुछ नई योजनाएं बना सकते हैं। कामकाज में भी सुधार होने के दिन हैं। प्रेम संबंध में थोड़े उतार चढ़ाव की स्थिति हो सकती है, तो उस चीज़ को थोड़ा आप कंट्रोल करके चलेंगे तो अच्छा रहेगा। आपका प्रेमी किसी बात से दुखी हो सकता है, तो सबसे पहले जो ये ऐसी टेंशन होती है इनको ख़त्म करने का प्रयास करें। शादीशुदा लोगों के लिए आज का दिन अच्छा है। आज जीवन साथी से आपको किसी काम के सिलसिले में मदद मिल सकती है। अच्छा, सेहत के मामले में लापरवाही बिल्कुल ना बरतें। सेहत संबंधी कुछ परेशानी होती है तो समय रहते हुए आपको उस परेशानी को दूर करना होगा, इस चीज़ का भी ध्यान रखना है। बाकी साथी के साथ आज समय अच्छा रहेगा। परिवार के साथ पूरा दिन आपका मंगलमय रहेगा। अध्यात्म से आप जुड़े रहेंगे। वैसे भी जन्माष्टमी का पर्व है तो पूरा दिन मंगलमय रहने ही वाला है। उनकी कृपा से आज का दिन खुशियों भरा होगा। कुछ ऐसे काम भी आपके बन सकते हैं जो आप काफ़ी समय से आपके पेंडिंग पड़े हुए थे। आप आज का दिन कोई शादी के ऑफ़र भी आ सकते हैं। शाद जो अविवाहित लोग हैं उनके लिए शादी विवाह के प्रस्ताव आ सकते हैं, तो उनके लिए भी दिन जो है काफ़ी अनुकूल रहेगा। देखिए, एक होता है निशित मुहूर्त। निशित मुहूर्त रात्रि का समय, और इस समय में अगर आप जन्माष्टमी की पूजा अर्चना करते हैं, भगवान श्री कृष्ण की विधि विधान से पूजा अर्चना करें, कुछ उपाय आप उनसे जुड़े हुए करेंगे तो निश्चित रूप से बहुत जल्दी उनका रिजल्ट आपको देखने को मिलता है। जीवन में आई हुई सभी परेशानियों का अंत हो जाता है। तो दोस्तों, और अधिक ऐसी जानकारियों के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें और हमारी इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें।